नमस्कार, मैं हूँ आपका ड्रोन मित्र, ड्रोन पाइलेट, इसके पहले वाली बुलेट ट्रेन सम्बंदित वीडियो को लाइक कॉमेंट और सब्सक्राइब करने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवत करता हूँ मित्र, इस वीडियो के माध्यम से मैं उन सभी लोगों को धन्यवाद कहना चाता हूँ, जिनों ने मुझे ये वीडियो बनाने के लिए प्रेरिट किया है पार्नेरा परवत नैश्टल हाईवे नंबर 48 से ज्यादा नस्दिक है, केवल 2 किलोमेटर इस वीडियो में आपको पार्नेरा परवत के किले का संक्षिप्त इतियास बताने जा रहा हूँ मित्रो वैसे पार्नेरा परवत पर बसा हुआ ये किला सदियों पुराना है किले पर चड़कर उपर आने के दो रास्ते हैं उत्तर और दक्षिन एक तरफ सूरत और दुसरी और मुंबई दोनों तरफ पहाड़ी की नीचे तक पक्की सड़क बड़ी हुई है और पार्किंग सुविदा है मुंबई से आते हुए अतुल वाले रास्ते से संबंदित वीडियो इसके पहले बना चुका हूँ तो इस वीडियो में वलसाड़ वाले रास्ते के बारे में बताने जा रहा हूँ यहाँ पर चड़ाई जादा है 500 सिडिया है और सिडियो पर छथ है यहाँ पर चहल पहल होती है दोनों के ही गूगल लोकेशन मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में शेयर किये है आप चेक कर सकते हैं और यदि आपने मेरा चैनल ड्रोन मित्र अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कुरुपया सब्सक्राइब कीजिए सब्सक्राइब करने के लिए नीचे देए गए सब्सक्राइब बटन के साथ बेल बटन को ज़रूर दबाए और मेरे चैनल के प्लेलिस्ट को अपनी यूट्यूब लाइबरेड में एड़ जरूर करें इससे वीडियो ढूंडने में आपको आसानी होगी पानेरा परवत के पास से और नेस्टाल हाइवे नमबर 48 के पास बसे अतुल इंड़स्ट्रीज के बारे में हो सके तो किसी और वीडियो में बताऊंगा हाइवे के परियाय किसी को यहां ट्रेन से आना हो तो नजदे की रेल स्टेशन है वलसाड रेल्वे स्टेशन कुछ लोगों का यह मानना है कि यह किला 15 अब्दी तक राम नगर जिसे अब हम धरंपूर के नाम से जानते हैं उस धरंपूर के राज्य की देखरेक में था 15 अब्दी के अंत में सुल्तान महमत्षा बेगडा ने इस किले को जीत लिया था 16 अब्दी में दमन के आकरमन कारियों द्वारा इसे नश्ट कर दिया गया था एक एतियासिक तथ्य के अनुसार कभी दमन मुगल शासन किया दिन था इसी दोरान फिरांगियों ने दमन पर आकरमन किया और क्योंकि कोई मुगल सुवेदार यहां पार्नेरा किले में चुपा हुआ था उस मुगल सुवेदार की तलाश में फिरांगियों यहां आये और शायद तब इस किले को नश्ट कर दिया परंतो उसके बाद छत्रपती शिवाजी महाराज ने इस किले का उप्योग किया खासकर गुजराद आते जाते मित्रो महाराज ने अपने कार्यकाल दोरान कहीं सारे किलो का निर्मान किया था और अन्य कहीं सारे किले को कूट नीती से, युद नीती से या किसी और कौशल्य से जीत कर उन सारे किलो का बखुबी इस्तमाल भी किया था शत्रूओं के लिए महाराज और उनके सेना के बारे में पता लगाना मुश्किल ही नहीं असंबव होता था उन सब की जानकारी किसी को नहीं होती थी आज के इस युग में कुछ लोगों को केवल इतना पता है कि महाराज के शत्रू मुगल थे और आजीवन उन्होंने मुगलों से संगर्श किया परंतु वास्तों में महाराज के प्रमुक्षत्रू उत्तर की और मुगल थे जो की दक्षिन की और मुगल सामराज्य विश्दार नहीं कर पा रहे थे इसके अलावा दक्षिन की और महाराज के शत्रू थे निजाम और आदिलशाई वंच कूट नीति से काम लेते हुए महाराज ने आदिल चाई से शुरुवात से ही शत्रुता नहीं की परन्तुक दशोकों के बाद उनका इलाज भी शुरू किया मित्रो दक्षेन की और से होते हुए महाराज उत्तर की और आने लगे यानि पुने और नाशिक की वादियों से होते हुए राइगड की और प्रयाण इसके लिए करने लगे क्योंकि वह मुगल शत्रु को वादियों में और पहाडियों के उपर तक चड़ने ही नहीं देना चाहते थे राइगड को इस कारण उन्होंने अपनी राजदानी बनाया परन्तु उसके पहले जब पहाडियों से नीचे राइगड की दरफ आने पर उन्होंने स्वालाज्य यानि हिंदवी स्वाराज यानि स्वतंत्र हिंदू राष्ट्र भारत के एक और सत्रु को पैचाना और वो थे अंग्रेज जो की मुंबई से वसाई मार्क से भारत में गुश चुके थे और इन्होंने यहाँ अपना बसेरा कर लिया था वास्तों में शिवाजी माराज ने इन्हीं अंग्रेजों यानि ब्रिटिश जो की इंग्लेंड से आये थे उनके साथ भी संगर्ज किया अंग्रेजों का शुरुवत में ये कहना था कि वस्वयम यहाँ केवल व्यापारिक हैतू से कार्य कर रहे थे अपने आपको उन्होंने कहीं दस्वों को तक एपोलिटिकल बताया था अंग्रेजी में जिसका आर्थ होता है अराजनेतिक होना परन्तु वास्तों में अंग्रेजी ये स्वराज्य और भारत की एक और प्रमुक्षत्रू थे ये वास्तविक्ता को शिवाजी महाराज ने पहले ही जानकर उनका जमकर वहीं पर इलाज कर लिया था महाराज ने अंग्रेजों के अधिकार क्षेत्र जैसे की मुंबई, वसई और उसके आसपास के समुद्री इलाकों में और द्वीपों में किलों का अधिकार पुरण निर्मान किया था बिलकुल उनकी नजर के सामने मुंबई, ठाने, राइगर्ड और इनी सारे समुद्री इलाकों में विवित प्रकार की उत्तम दर्जे की नौकाओं का और सबसे मुहत्वपुर्ण स्वदेशी युद्ध जाहाजों का निर्मान कर समुद्र तट के संरक्षन हेतु सर्वा प्रथम नौकादल जिसे मराठी में आरवार कहते हैं उसका निर्मान किया इसमें कोई संदे नहीं है कि भारतिय नौकादल की स्थापना महराज के कार्यकाल दोरान हुई थी अंग्रेजी और पॉर्टुगीज दस्तावेजों में इनकी नौकादल की शक्ति के बारे में विस्तार से वर्णन किया गया है महराज के समुदरी शौरेगा था पर अलग से विडियो बनाया जा सकता है दक्षिन की और निजाम शाही आदिल शाही के अलावा एक और शत्रु महराज ने पहचाना था और वो थे पॉर्टुगीज इनका सामना करने और पॉर्टुगी सामरज्य को गोवा और उसके आसपास तक सिमित रखने हेतु एक विशाल किले का निर्मान किया जिसका नाम है सिंदु दुर्ग दुर्ग याने किला किला शब्द भारतिय नो होने के कारण मराठी में दुर्ग शब्द का प्रयोग किया जाता है ऐसा माना गया है कि सिंदु दुर्ग को उस बौगोलिक शेत्र में निर्मान करना अत्यन्त अवश्यक था उस विशाल सिंदु दुर्ग याने किले की निर्मान कायरे के लिए धन्दाशी का अभाव महाराज ने सूरत छापा मार मोहीम से पुर्ण किया था और ये तथ्य बहुत ही कम लोग जानते हैं दुर्भाग्य से आज करई लोग केवल यही कहते हैं कि छत्रपति शिवाजी महाराज ने सूरत को लूटा था मित्रों उस काल में सूरत में व्यापार मोगलों के हास तक था और यहां अन्य व्यापारियों से मोगल सुवेदार खोब वसुली करते थे क्योंकि उस काल में मोगलों का ही तो साशन था शुरुवाती दोरों में महाराज ने बार-बार मुगलों से चौथ वसुली का प्रस्ताव किया जिसे मुगलों ने नकार दिया उसके बाद महाराज के गुप्तचरों ने सूरत के बारे में संपूरुन जानकारी खास करके आर्थिक जानकारी महाराज को देना शुरू किया। सूरत की सूरक्षा व्यवस्ता वहाँ के सभी बड़े से लेकर छोटे व्यापारियों की आदी और उनके पास अपेक्षित धनवराशी की संभावना इत्या दी। मित्रो, सूरत में चापा वारने से पहले महाराज ने एक आखरी बार चौथ वस्तुली का संदेश भेजा और देड़ दिन का समय दिया। जिस वक्त महाराज अपनी सेना समय सूरत से थोड़े ही दूर उधना में आकर बसेरा कर चुके थे। लेकिन इस बार भी महाराज के चौथ वस्तुली के संदेश को सूरत के सरदार ने नकार दिया और उसके बाद ही छापा वारना शुरू किया। एसा कहा जाता है कि छत्रपति शिवाजी महाराज ने कभी न कभी गुजरात आते जाते पार्नेरा किले पर बसेरा किया था। एक कथा ये सुनने को मिली कि सन 1664 में या 1670 के दोरान जब चत्रपति शीवा जी महाराज सूरत से लोट रहे थे तब यहां पार्नेरा किले के पास घमा सा नियुद्ध हुआ और एक बार महाराज को यह किला चोड़ ना पड़ा क्योंकि इस किले को हर तरफ से शत्रु सेना ने गेर लिया था ऐसा कहते हैं कि तब महाराज की क्रुष्णा घोडी ने इस दौर से चलंग लगई और घोडी पर सवार महाराज नदी को पार करते हुए दक्षिन की और निकल गए तब से इस दौर को गुजराती में शीवाजीनी बारी कहते है बारी यानि खिड़ की या ध्वार ये घटना सुनने में आज चमतकारी इस कारण लगती है क्योंकि इस समय पार नदी किले से काफी दूर है पर हो सकता है उस काल में नदी का पातर विशाल और चोड़ा हो कुछ लोगों का तो ये कहना है कि महाराज की घोड़ी ने बहुत ही उची छलंग लगा कर नदी को ही पार कर लिया था जिस कारण इस नदी को आज भी पार के नाम से जाना जाता है और इस नदी के उस पार की तहसील को किल्ला पारडी पार्नेरा परवत के आसपास दो और गाउं है जिनके नाम है अटक पारडी और पार्नेरा पारडी मराठी में अटक का अर्थ गिरफतारी होता है और गुजराती में अटक का अर्थ होता है उपनाम इन नामों के पीछे कुछ तथ्या चुपा हुआ हो सकता है मित्रों यदि आप मेंसे किसी के पास कुछ और जानकारी हो तो शेयर ज़रूर करे मुझे इमेल करे इस किले में बहुत ही गहरे पानी के तीन कुंड है और ये कहा जाता है कि इस कुंड की किले की गहराईयों में खाजाना और हत्यारों को रखा जाता था गुजराती में ऐसी व्यवस्था को वाव कहते हैं यहाँ आसपास में रहने वाले लोग यह बताते हैं कि खाजाने की खोज में वाव के अंदर जाने वाला कोई भी व्यक्ति आज तक जीवित वापस नहीं आया है मित्रो वाव की रचना कुछ ऐसी ही होती है मित्रो यह बत इसलिए सच हो सकती है क्योंकि महराज सूरत मुहीम से पहली बार लटते हुए अपनी सेना और खाजाने के साथ पुने की और चले थे परन्तु दूसरी बार उन्होंने रास्ते में कहीं पर खाजाने को दो हिस्सों में बाट दिया था और उसमें से एक हिस्सा लेकर कल्यान के किले की और प्रयान किया था वास्तों में खजाने का वह दूसरा वाला हिस्सा कहां पर छुपा है उसका आज तक पता नहीं चल पाया पर ऐसा लगता है कि ये खाजाना कल्याण से होते हुए नाशिक से लेकर पूरे तक कहीं भी हो सकता है यहाँ पर एक और विचारनिया तथे जानने को मिला सूरत में पहली बार छापा मारने के लिए और युद्ध के लिए हरे गोड़ सवार के साथ एक खाली गोड़ा साथ लिया गया था वह इसलिए कि सूरत से सारा अरजिर किया हुआ धन, हत्यार, बारुद यहां तक की वस्त्र इन खाली गोड़ों पर लाद कर तेज गती से पुरे की और ले जाये जा सके परन्तु दूसरी बार छापा मारने के दौरान हरे गोड़ सवार के साथ एक खाली गोड़े को रखने के बज़ाए कई सारे बैलों को साथ लिया गया था इस बात को सुनकर ये जान सकते हैं कि महराज ने किस प्रकार शत्रुक की शक्ती और सामर्थ्य का अनुवान पहले बार छापा बारने के दौरान ही लगा लिया था भारत वर्ष का हम सब का ये दुर्भाग्य कि 1680 में केवल 50 वर्ष की आयू में महराज का स्वर्गवास हुआ महराज के बाद सर्वप्रथम पेश्वा मोरोपंत पिंगले ने यहां पार्मेरा किले पर अपनी सेना का आड़ा बनाया यनी इसे अपना गढ़ बनाया पेश्वा मोरोपंत ने शिवजी महराज के शासनकाल दोरान उत्तम राजस्व प्रशासन की शुरुवात की और कई सारे रण नितिक किलो की रक्षा और रखरखाओ से संबन्दित संसाधन मियोजन में महाद्व पुर्ण भूमिका निभाई एक उधारण के तोर पर कहा जाए तो प्रताब घड के निर्माण और प्रशासन की जिम्मेदारी मोरोपंत पेश्वा की हुआ करती थी सौ वर्षों तक पेश्वाओं का सुवर नकाल चला 1752 में पार्नेरा किला वडोद्रा के गायकवार सरकार के अधिकार में जाने के बाद तीसरे बाजी राओं पेश्वा ने पार्नेरा पर आक्रमन किया जो युद्ध कुल साथ दिनों तक चला किसी कवी ने पार्नेरानी लोल नामक गुजरादी गर्भा में इस युद्ध का काविय सोरुप में विश्वरुत वर्णन किया है मित्रो किसी के बास गर्भा के बोल हो या कोई और जानकारी हो कॉमेंट बॉक्स में ज़रूर शेयर करे या मुझे इमेल करे मराठो के साशनकाल बाद सन 1780 में एक अंग्रेज शासक लेफटेनन्ट वेल्स ने इस किले पर अपना आधिकार कर लिया और पिंडारियों से प्रतिरक्षन हेतु यहां अंग्रेजी पल्टन को तैनात कर दिया अपने आपको एपोलिटिकल कहने वाले और और अजनीति खेतु से भारत में गुशने वाले अंग्रेज अब तक अपना पूर्ण रंग दिखा चुके थे इनी अंग्रेजोंने 1857 की विपलाव दोरान इस पार्नेना किले को नश्ट कर दिया था क्यों? उन्हें ऐसा लगता था कि कुछ भारती यहां मिलकर भजन किर्जन करते थे स्वयम विचार कीजिए 1857 में किले को नश्ट किया जाने के बाद कि कुछ अवशेश यहां आज भी मौजूद है और देखे जा सकते हैं सुना था यहां पर तीन तोपे रखी हुई थी कहां है मुझे देखने को नहीं मिली सन 1950 तक यहां डेड़ सो तोपे देखी जा सकती थी परन्तु आज एक भी नहीं ऐसा सुना है कि बाकी की सारी बारी भरकम तोपो को वलसाड आर्बीएफ ग्राउंड में रखा गया है मित्रो इस वीडियो को मैं यहीं पर समाप्त करने जा रहा हूं यह आशा करते हुए कि कभी हो सके तो आप नेश्टल हैवे 48 से होते हुए पार्नेरा परवत पर चड़ कर आए और यहां के इस एतियासिक किले को देखे और यहां पर तीन मंदिरों में विराजमान देवी देवताओं के दर्शन जरूर करें यदि किसी कारण वश आप यहां आ नहीं सकते या किले के उपर तक चड़कर जा नहीं सकते परंतु यह किले के उपर विराजमान देवियों के दो मंदिर अलग होने का कारण इसके पीछे की कथा सुनना चाहते हैं या फिर मंदिर के फो जरूर बताएं अच्छा लगने पर लाइक जरूर करें और आपके विचार कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं किसी और जगा के बारे में आप वीडियो देखना चाहते हैं तो बताएं मैं उस विशे पर वीडियो बना सकता हूं जगा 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 जाकर वीडियो बनाना ये मेरा एक और काम है इसके अलावा यदि आपको किसी भी आउसर पर ड्रोन शूटिंग, ड्रोन क्लिप्स या ड्रोन फूटेज की आवस्चता हो तो मुझे इमेल करें ट्विटर फेस्बुक पर आप मुझे से जोड सकते हैं ट्विटर और फेस्बुक पर मैं हूँ आपका ड्रोन मित्र और इंस्टाग्राम पर ड्रोन मित्र 4K जै भारत, जै हिंद, वंदे मातरम झाल